Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आ गई हूँ नया वीडियो लेके आपके साथ, आपकी होस्ट Soumyodipti. आज का वीडियो है, मैं signal, व्हाट्सएप एंड telegram के बीच में डिफ्रेंशिएट करके बताऊंगी, क्योंकि बहुत लोगों ने मेरे को मैसेज किया था लास्ट वीडियो देख के मेरा कि अगर व्हाट्सएप नहीं तो क्या, अगर मैं व्हाट्सएप के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहती या चाहता तो कौन सा ऐप सही रहेगा, signal या telegram या व्हाट्सएप। तो उसी के ऊपर आज मैं बोलना चाहूँगी। तो पहले ही मैं बोल देती हूँ, मतलब हम कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं हम उसका सिक्योरिटी पर्पस, सिक्योरिटी पॉलिसी देखते हैं पहले। तो मैं पहले ही बोल दूँ, जो व्हाट्सएप अभी बोल रहा है ये चीज़ बहुत पहले से हमारा डेटा जो है शेयर ऑलरेडी बहुत कुछ हो चुका है। तो अभी सिर्फ ये व्हाट्सएप बोल के कर रहा है, पहले भी कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं है कि वो नहीं कर रहा था, अब बस डिस्क्लोज़ किया है। और तो अ, क्योंकि आप अगर नोटिस करो कि आप गूगल जो होता है हमारे पास जो गूगल असिस्टेंट होता है वो हमेशा हमारा जो वॉइस है, अभी जो मैं बात कर रही हूँ, हमारा मेरे फ़ोन पूरा सुन पा रहा है। अगर मैं किसी प्रोडक्ट के बारे में बात करूँ या मैं किसी दुकान पे जा रही हूँ और कुछ ख़रीदने जा रही हूँ, तो आप देखोगे कुछ देर में ही कहीं ना कहीं वो एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा। या आप, अ, नोटिस करोगे कि आप अमेज़ॉन या कहीं पे भी ब्राउज़ कर रहे हो, कोई भी चीज़ कहीं भी कुछ भी आ सकता है। तो बहुत सारे ऐप जो हैं तो वो डेटा ले रहा है। तो पहली बात ये आता है एंड टू एंड एनक्रिप्शन। तो signal की बात करें तो इसमें है एंड टू एंड एनक्रिप्शन, व्हाट्सएप में हम सबको पता है, लेकिन telegram में हमको एंड टू एंड एनक्रिप्शन नहीं मिलेगा। उसकी जगह हमारे पास होगा सीक्रेट चैट। तो मैं किसी और वीडियो में दिखा दूंगी सीक्रेट चैट वगैरह ये सब क्या है, बट एंड टू एंड एनक्रिप्शन मैं जितना छोटा हो सके ये वीडियो उतना छोटा बना रही हूँ। एंड, uh, बात रहा स्टेटस, स्टेटस ना आपको अपलोड करने को telegram में मिलेगा ना आपको signal ऐप में मिलेगा, ये सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप में मिलेगा। अब बात आती है ग्रुप जो हम लोग फॉर्म करते हैं, जो व्हाट्सएप में ग्रुप होता है, ग्रुप हम व्हाट्सएप में जो है 256 मेंबर्स ऐड कर सकते हैं, not more than that. Signal में हम 150 तक कर सकते हैं, मैक्सिमम 150 तक कर सकते हैं। व्हाट्सएप में 256 कर सकते हैं। telegram में हम 2 लाख से ऊपर का ग्रुप बना सकते हैं, मेंबर्स का, 2 लाख मेंबर का ग्रुप हम बना सकते हैं। अब रह गया हमको व्हाट्सएप में हमको नंबर चाहिए होगा, हम लोग उसमें, अ, सर्च नहीं कर सकते किसी के नाम से, अगर सेव्ड है तो ठीक है, वरना हम नहीं कर सकते। और सेम चीज़ signal में भी जा रहा है, हमको नंबर चाहिए होगा, और अगर किसी को हम ऐड भी कर रहे हैं हमारा नंबर भी उनके पास जा रहा है। लेकिन telegram में हम बिना नंबर का भी हम कर सकते हैं, हम उनका नाम टाइप करके हम कर सकते हैं। यूज़र यूनिक यूज़र आईडी हम बोलते हैं, जैसे यूनिक यूज़र आईडी से हम सर्च कर सकते हैं एंड नंबर से भी कर सकते हैं। अब रहा कि हम जो इमेज शेयर करते हैं व्हाट्सएप में या अब सिग्नल में हो या टेलीग्राम में हो, तो वो क्या होता है, क्या क्वालिटी, तो हम व्हाट्सएप में या सिग्नल में दोनों में ही जो हम लोग इमेज शेयर करते हैं वो कंप्रेस कर दिया जाता है, उसका साइज़ थोड़ा छोटा कर दिया जाता है। लेकिन आपको टेलीग्राम में ऑप्शन मिलेगा, आप ओरिजिनल रखना चाहते हैं तो ओरिजिनल रहेगा एंड कंप्रेस करना चाहेंगे तो वो कंप्रेस भी हो जाएगा। अब बात हुई हम हाईएस्ट कितने मतलब लिमिट है, कितना बड़ा फाइल हम एक साथ शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप में लिमिट है हंड्रेड एम बी का, टेलीग्राम में है टू जी बी का। और इधर बहुत सारे जो सिग्नल मैंने पर्सनली वैसे यूज़ नहीं किया, थोड़ा बहुत जो किया मैंने बहुत सारे रिव्यूज़ पढ़ के बोल रही हूँ कि ये थर्टी सेकेंड्स का भी एक फ़ाइल शेयर कर, मतलब वो फेल हो रहा है, शेयर नहीं हो रहा है, जो कि सिर्फ वन फिफ्टी एम बी का होता है, मतलब था। सो, ये है। अब लास्ट सीन आपको सिग्नल में देखने को नहीं मिलेगा, व्हाट्सएप में आपके पास ऑप्शन रहेगा, आप हाइड कर सकते हो कि जो कुछ भी कॉन्टैक्ट्स एंड ऑल, आपको पता ही है सब लोग व्हाट्सएप यूज़ करते हैं या करते थे। टेलीग्राम में आप लास्ट सीन देख सकते हैं, लेकिन सिग्नल में सिर्फ हम नहीं ये चीज़ कर सकते। तो ये मतलब बेसिक जो डिफ्रेंशिएट है मैंने कर दिया है। होप आपको ये होप मतलब यूज़फुल लगा हो and thanks for watching my video. और भी अगर इससे रिलेटेड आपको कुछ जानना है तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं और कोई इन्फॉर्मेशन अगर देना है वो भी दे सकते हैं। Thank you, love you all, bye.